Hello everyone, myself Aditya Singh, your management faculty from Global Teachers Academy. आज हम बात करने वाले हैं UGC NET management paper two के ऊपर। ugc net management के अंदर जो पेपर टू है आपका सब्जेक्ट, उसमें दस यूनिट है। हर यूनिट पे हम लोग बात करेंगे, तो अभी मैं बात कर रहा हूँ यूनिट नंबर वन के ऊपर। यूनिट का नाम क्या है? Management. देखो, अगर आप management की तैयारी कर रहे हो और पहली यूनिट के बारे में आप जानना चाहते हो, तो मैं बता रहा हूँ इस यूनिट को थोड़ा सा स्ट्रैटेजिकली अरेंज करके कि नाम तो यूनिट का management है, बट इस यूनिट में खाली management टॉपिक नहीं, इस यूनिट में चार से पांच अलग अलग विषय या सब्जेक्ट्स इंक्लूड किए गए। जैसे कि management टॉपिक टर्म दिया गया है, यूनिट का नाम दिया गया है, तो बिजनेस management भी इसके अंदर है। बिजनेस management क्या भाई, management की इवोल्यूशन कैसे हुआ, functions of management, planning, organising, directing, controlling, coordinating, communication, ये सारी बातें डिटेल में पढ़नी होगी। ये तो management वाला एरिया हो गया। Management के बाद इसी यूनिट में इकोनॉमिक्स दिया हुआ है। कौन सा इकोनॉमिक्स? दोनों इकोनॉमिक्स, माइक्रो और मैक्रो दोनों इकोनॉमिक्स, समष्टि अर्थशास्त्र और व्यष्टि अर्थशास्त्र, दोनों इकोनॉमिक्स यहां पे दी गई है, दोनों अर्थशास्त्र इसके अंदर दी गई। आप समष्टि में या माइक्रो में आप क्या पढ़ोगे? माइक्रो में माइक्रो के मैटर को पढ़ोगे, सारी चीजें हैं, और मैक्रो के मैक्रो जैसे कि नेशनल इनकम, इन्फ्लेशन, ये सारी बातें इसी यूनिट के अंदर है। इकोनॉमिक्स के अलावा इस यूनिट में और क्या है? इस यूनिट में कॉर्पोरेट गवर्नेंस है, इस यूनिट में बिजनेस एथिक्स है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वैल्यू बेस्ड, मतलब कि एक सिंगल यूनिट और पांच अलग-अलग टॉपिक्स इस यूनिट में है। अगर इस यूनिट को ठीक से तैयारी करना है, इस यूनिट को अच्छे से कवर करना है आपको, तो इस यूनिट के इन अलग-अलग सेक्शंस पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। इस यूनिट से आपके एग्जाम में अप्रॉक्सीमेट दस से बारह क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। कारण, कारण यह है कि इस यूनिट में इतने सारे मल्टीपल टॉपिक्स जो है। अब अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हो तो जैसा मैं बता रहा हूं आपको इस तरीके से फॉलो करना चाहिए। अगर आप करोगे, ये मेरे एक्सपीरियंस के आधार पे है, अगर आप ऐसे फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका पेपर ठीक से क्लियर होगा। अगर आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हो, खुद से आप इसकी तैयारी कर रहे हो, तो आपको ह्यूमन रिसोर्स management वाली किताब नहीं, आपको खाली management वाली किताब लेनी पड़ेगी, क्योंकि कई बार लोग management से कंफ्यूज हो जाते हैं कि जी ह्यूमन रिसोर्स management वो अलग बात है, वो अलग यूनिट में करें। खाली management जिसमें management की इवोल्यूशन, management के फंक्शंस के ऊपर बात हुई।
एक किताब, कोई भी किताब ले लो, सीबी गुप्ता ले लो, कोई अच्छी सी किताब, डिटेल्ड वर्जन किताब आप ले सकते। सेकंड क्या है इसमें? सेकंड है आपकी इकोनॉमिक्स, जैसा मैंने आपको बताया। भाई माइक्रो के लिए अलग किताब और मैक्रो के लिए अलग किताब। अगर कोई किताब एक में आती है, मोटी किताब है, डिटेल्ड है, तो आप उसको ले सकते। थर्ड किताब इसमें, थर्ड बुक कौन सी होगी? Corporate governance. कॉर्पोरेट गवर्नेंस के साथ साथ business ethics, corporate social responsibility, इन टॉपिक्स के लिए भी किताबें आपको लेनी पड़ेगी। मतलब कुल मिला के मिनिमम थ्री और मैक्सिमम फाइव बुक्स आपको कम से कम, मतलब इस प्रिपरेशन को अच्छा करने के लिए चाहिए अगर आपको इसे पेपर क्लियर करना है तो। भाई दस से बारह क्वेश्चन है, वेटेज कम तो नहीं होते आपके एग्जाम में, दस से बारह क्वेश्चन। ये बातें मैं अपने एक्सपीरियंस से कैसे, क्योंकि मैं खुद management में भी मल्टीपल टाइम्स नेट क्वालिफाइड हूँ, इंक्लूडिंग कॉमर्स, एचआर। management को क्वालिफाई करने के लिए जो चीज़ें मैंने देखी कि चाहिए वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। ये तो हो गई सेल्फ प्रिपरेशन की बात। अब सेल्फ प्रिपरेशन के लिए आपने किताबें तो ले ली, लेकिन किताबों को कैसे करना है, क्या करना है, तो जो बाकियों के लिए तरीका है उन किताबों से आपको नोट्स बनाना पड़ेगा। डिटेल नोट्स अलग और क्रक्स उसका अलग। आपको उसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है एंड then आपको क्वेश्चंस उठाने पड़ेंगे। क्वेश्चंस कौन से? जो ugc net में प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं। आज का टॉपिक तो है ना भाई, सिलेबस 2019 में चेंज हो, उसके पहले भी ये टॉपिक्स थे। तो जो 10 सालों के भी पेपर आप कम से कम देख लेते हो तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस टॉपिक में कितने डिटेल तक आपको पढ़ाई करनी। थोड़ी सी इसमें करंट की चीजें आपको इंक्लूड करके चलनी है, जैसे corporate social responsibility, business ethics, इसमें जो करंट के अपडेट्स है उसको थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। इसमें स्टैटिक चीजें के साथ साथ करंट की भी जरूरत पड़े। उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे एंड then practice के बाद आपकी तैयार होगी ये वाली यूनिट। ये तो बात हुई आपकी सेल्फ प्रिपरेशन। अगर ये चीजें आप नहीं कर पा रहे हो या आपको और बेहतर तरीके से चाहिए तो आप हेल्प ले सकते हैं इंस्टीट्यूट का। तो आप हमारे इंस्टीट्यूट में आ सकते हैं। ये इंस्टीट्यूट है Global Teachers Academy, जो कई सालों से management को तैयार करवा रहा है। इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे किसी एक टीचर को या एक फैकल्टी को पूरे सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए नहीं दिया जाता। यहाँ पे हर यूनिट या कुछ सब्जेक्ट्स जो है उसको ग्रुपिंग किया गया है, जो फैकल्टी जिस पार्ट के लिए स्पेशलाइज्ड है वही पार्ट उसको दिया जाता है। तो आपके management में इस इंस्टीट्यूट में फाइव टू सिक्स फैकल्टीज लगते हैं। आपके management को प्रिपेयर करवाने के लिए पाँच से छह फैकल्टी इंस्टीट्यूट में दिया जाता है, कोई एक फैकल्टी नहीं।
सबका एरिया अलग है, जिसकी स्पेशलाइजेशन जिसमें है वही पढ़ाए। सेकंड फायदा, आप जो ये पांच किताबें आपने इस एक यूनिट के लिए खरीदी है और फिर आपने एक डिटेल नोट्स बनाया, एक क्रक्स बनाया, ये इतना रिसर्च आपको करने की ज़रूरत नहीं। वो पांच क्या, वो दस किताबों का सहारा लेके वो यहाँ के फैकल्टी और ये इंस्टीट्यूट आपको नोट्स प्रिपेयर करके दे, वो अलग से आपको नहीं करना है। आपको इंस्टीट्यूट से मिलेगा कि आपको क्या प्रिपेयर करना है, आपको वो पढ़ना है। लेक्चर के बाद, उस नोट्स के बाद आपको क्या दिया जाएगा? आपको दिया जाएगा टेस्ट सीरीज, क्लास टेस्ट। वो टेस्ट आपके प्रीवियस ईयर के पेपर्स या जो करंट पैटर्न चल रहा है उस पर बेस्ड होगा। उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करोगे, आप देखोगे कि क्या पढ़ाया गया है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है नहीं है, हो रहा है नहीं हो रहा है, किस लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं। मल्टीपल टाइम्स आपके टेस्ट लिए जाएंगे, टॉपिक वाइज, यूनिट वाइज, जैसे हो पाता है वैसे टेस्ट होंगे, ताकि आप तैयार हो जाओ इस पूरे यूनिट क्या, इस पूरे सब्जेक्ट के लिए। समय बहुत कम होता है, इतना टाइम आपको नहीं मिलता है कि बहुत बड़ा आप रिसर्च करें, और लेवल डे बाय डे बढ़ता जा रहा है। पेपर अब खाली रूट लर्निंग के ऊपर बेस्ड नहीं है, पेपर एनालिटिकल बेस्ड आ रहा है, कंसेप्चुअल बेस्ड आ रहा है। तो जब तक आप किसी चीज के डीप में उसके नॉलेज को नहीं समझोगे, उसके कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड नहीं करोगे, तब तक कोई फायदा नहीं होगा। आप कुछ क्वेश्चंस के आंसर जरूर दे पाओगे जो क्या है, फैक्चुअल है, बट कंसेप्चुअल का क्या होगा। तो उन चीज़ों की तैयारी पूरी डिटेल में बहुत अच्छे से यहाँ पे करवाई जाएगी ताकि आपका एग्जाम अच्छे से निकल सके। ये इंस्टीट्यूट आज का नहीं है, ये बहुत पुराना इंस्टीट्यूट है, कई सालों से ये management की तैयारी करवा रहा है। सो इस यूनिट के लिए इतना ही है। अगले यूनिट की बात अगले यूनिट में करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.